बिहार की नमबर वन एलेडी मैनुफेक्ट्रिंग कमपनी अलको एलेडी लाइट्स स्मार्ट और ब्राइट कॉंटक्ट फोर डिस्टिबूटर्शिप नौलंदस से इस वक्त के बड़े खबर स्वाम ने निकल कर आ रही है जहां मामूली बात को लेकर चाचा भतीजा के बीच हुई बीवाद में भतीजा ने चाचा को घर में घूस कर गोली मार दी आनन फानन में इलाज के लिए थाना पुलीस ने लाया और स्वादर इस्पताल जोहां डॉक्टर ने जाच की दुरान उसे मृत घोशित कर दिया बता दे चोली कि घटना के संबन में बताया जौता है कि एक ब्यक्ति की गोली मार कर हत्या कर दी गई है घटना का कारण स्पस्ट नहीं हो सका है वही मामला वेना थाना चीतर के विर्णामा गाउ का है जाच में जुटी पुलीस घटना के सूचना पाकर पहुंचे पुलीस ने आनन फानन में इलाज के लिए सदर अस्पताल पहुचाया जहां पर डॉक्टरों ने उसे मृत घोशित कर दी मामूली बात को लेकर हुए विवाद में भतीज़ा ने चाचा को गोली मारा है मृतक का नाम राजीब कुमार पिता कैलू यादब है जबकि इस घटना में तीन अन्य लोग जखमी हुए हैं जिसका बिहार सरीफ सदर अस्पताल में इलाज चुर रहा है और बताया जौता है कि प्रथम द्रिश्चता मामला जमीन विवाद से जुरा बताया जौता है कौन गुलीन को मारा है कौन मारा है कि परिवारिक जंजट था आपस में विवाद हुआ उसमें लड़का है राजीब नाम के राजीब यादब को गोली असलाद्या जिस्टोर की दोक्टर साहब बताएं कुए तुने वहां अतना देर समय नहीं दिये घटना हुए उससे में उसको आनन खानन में लेकर के चले राजीब के मौत हुए राजीब योक्तर साहब पदर हस्पिताल में वताये ची जा विवाद को पता चला है जाके दिवाद जाए कहां का मामला है से बिरना माप जोना खानांतर का स्थिरना मागराम है क्या ना मौपका ये एसाई जायकर स्पाश्वांग